साइबर अप्राधियों ने करनपूरा निवासी सेलून संचालक संतोस कुमार हजाम के बैंक खाता सी लगबग 43,000 रुपई की फर्जी निकासी करने बुदवार कुस सेलून संचालक ने गिरीडी शाइबर थाना वा बिंगबाद थाना को आविधन देकर साइबर अप्राधियों के विरुद कारवाई करनी की मांग की है साइबर थाना पुलिस को दिये गए आविधन में उलेख किया गया है कितस जुन के रात को सोसल मीडिया के गुरूप में पीम किसान नीधी योजना का लाव लेने के लिए रजिस्ट्रेशन एप छोड़ा गया था सेलुन संचालक ने उस एप को खोल कर ओपेंड कर दिया इसके बाद उसका मुबाइल हैख हो गया कहा की काफे प्रयास के बाब भी मुबाइल ठेक नहीं हुआ दूसरा दिन सुबह के नौ बजे उसके मुबाइल पर बिंगाबाद जहारखन ग्रामिन बैंक शाखा के खाता से 42,997 रुपई की निकासी होने का मैसेज वाया मैसेज देखने के बाद उसके हो सोड गये बुक्त भोगे ने सबसे पहले नैशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल 1930 पर इस बाद का शिकायत दर्श कराया गया फिर गिरिड़ी साइबर बिंगबाद थाना और बैंक शाखा को आविदन दे कर इस घटना की सूचना दी गे साइबर ठगी के शिकार हुए सेलून संचालक इस घटना से टूडिया है कहा की बड़ी महनद से बैंक शाखा में पैसा जमा किया था बदलादे की पंदरा दिनों के भी तर्विंगबाद थाना चेतर साइबर ठगी की यह चौथी घटना सामने आया है